SEO आपके website के लिए आपके business के लिए important क्यों है तो सारे लोग Google पे कुछ ना कुछ सर्च कर रहे हैं अगर स्टाइटिस्टिक की बात करूँ तो अभी हर second Google पे 4000 से जादा लोग सर्च कर रहे हर daily 1.2 billion से जादा लोग कुछ ना कुछ Google पे सर्च करते SEO से मिलने वालो review ने का ROI क्यों से calculate कर सकते हूँ Hello guys, my name is Swapnil Mazgaowkar और आज मैं बात करने वाला हूँ SEO के बारे में SEO आपके website के लिए आपके business के लिए important क्यों है आप सारे लोगों ने website में भी बनाए होगी या फिर बना रहे होगे लेकिन सिफ website बना के आपका business बड़ा नहीं होने वाला आपको अगर आपका business next level लेके जाना है या फिर वहाँ पे exponential growth चाहिए तो आपको आपके website का SEO करना पड़ेगा तो basically SEO क्या है? SEO यह होता है search engine optimization Search engine optimization में क्या होता है? आपका keyword के लिए आपका website और top position में लाने की जो भी process होती है that is called as SEO अगर Google के हिसा आप से देखा जाए तो सारे लोग Google पे कुछ न कुछ सर्च कर रहे है अगर statistic की बात करूँ तो अभी हर second Google पे 4000 से जादा लोग सर्च कर रहे है हर daily 1.2 billion से जादा लोग कुछ न कुछ Google पे सर्च करते है जैसे आप सर्च कर रहे हैं आपके आजूबाजूआले सर्च कर रहे है वैसे ही आपका customer भी Google पे कुछ न कुछ सर्च कर रहे है तो गूगल से जो भी ट्राफिक आता है वो बहुत relevant होता है क्योंकि मैं खामका जाके Google में 1BH के फ्लैट, 2BH के फ्लैट ये चीजे में डालने वाला नहीं हूँ जब मुझे फ्लैट लेना है तभी मैं ऐसे कुछ सर्च कर रहे हैं डालूँगा तो इसके लिए जो भी लोग गूगल से आपके वेबसाइट पर आएगे वो बहुत ही जादा relevant होते और उनका conversion ratio भी जादा होता है तो इसके लिए SEO बहुत important है जैसे कि मेरा कुछ प्रोजेक्ट चर रहा है मैंने कोट रूड में एक apartment बना रहा हूँ उसके लिए मैंने website बना दी लेकिन 2PHK flats in court route डालने के बाद मेरी website first page पर बने second page पर नहीं है वो fourth page पर है तो वहाँ से मेरे flats sale होने वाले नहीं है लेकिन मैंने मेरे website का SEO कर दिया और मेरी website first page पर आगई, first rank में भी आगई तो वो time पर वहाँ से मुझे बहुत सारा business मिल सकता है तो इसके लिए आपको आपके website का SEO करना बहुत जादा important है तो इसके लिए और एक हमें example पर लेते हैं जैसे कि आप क्या कर सकते हो आप आपका SEO से मिलने वाले रेवी उनुका ROI कैसे calculate कर सकते हो उसके लिए आपका कोई business है suppose मान लो आप कुछ catering services दे रहे हो और आपके keyword है caterers in पूने catering provider, wage caterers in पूने ये सारे type के आपके सारे keyword है और आपको keyword planner ये अश्वे बहुत सारे tools से पता चलता है वो कितने लोग search कर रहें और example अगर देखा जाए wage caterers in पूने ये सारे लोग search कर रहें on an average आपके relevant keyword 10,000 से उपर लोग search कर रहें तो ये 10,000 आपके probable customer है आपकी अगर website उनको नहीं दिख रही है तो ये सारे customer आपसे miss out हो रहे है जैसे कि आपको अगर इसका ROI calculate करना है तो वो time पे आपका अगर website first page पे आगया first rank पे आगया तो 10,000 में से हम पकड़ लेते 2000 लोग भी आपके website पे आएंगे उससे भी कम लोग inquiry form परेगे जैसे 2000 में से अगर 100 लोगों ने भी inquiry form पर दिया तो वो आपके lead में हो गए और lead to conversion ratio भी हमने पकड़ लिया उसमें से 30 लोगों ने भी आपको order दे दिया तो भी हर मेने आपको 30 orders नहीं मिलेंगे 30 नहीं convergence मिलेंगे तो daily आप किसी ना किसी को convert कर पाऊगे और on an average अगर देखा जाए तो आपका 20 से 30,000 के बीच में ही तो billing होगा उससे जादा ही होगा तो अगर 30,000 पकड़ लिया और into 30 conversion per month तो आप देख सकते हो आप कितना revenue generate कर सकते हो ऐसे ही और भी आप keyword आप Bombay में जाओ या फिर और कहाँ पे भी जाओ तो आपको बहुत सारे keyword मिलेंगे जो लोग search कर रहे तो यहाँ से आप अच्छी तरीके से आपका ROI generate कर सकते हो तो इसके लिए हम यही करते है या फिर कोई भी digital agency क्या करती है आपका website search engine friendly बनाती है उसमें बहुत सारी चीज़े होती है जैसे Google की कुछ guideline से आपको क्या क्या करना चाहिए कैसे करना चाहिए यहाँ पर आपको आपके खुदको ही site पर मेहनत करनी होती है उसे search engine friendly बनाना होता है तो वही चीज़े SEO में आती है कि कैसे आपकी website SEO friendly या फिर search engine friendly बना है ताकि आप होहाँ से आपके relevant keyword के लिए आप उपर आ सको तो यह आप I hope you understand कि आप कैसे SEO से आपका ROI generate होगा और भी मैं बहुत सारे वीडियो आपके लिए लेका होँगा next हम social media के बारे में भी बात करेंगे I hope आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा please हमारे चैनल को subscribe कीजे, like कीजे तो मिलते हैं हम next video में thank you very much झाल